Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा एक option trading strategy जिसका नाम है बुल कॉल लैडर। तो एक bull call ladder strategy क्या होती है, इसमें प्रॉफिट और लॉस कैसे होता है और इसका सेटअप क्या होता है, ये मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट के मैं सीधा आपको स्क्रीन पर लेकर चलता हूं और दिखाता हूं कि ये स्ट्रेटजी क्या होती है और इसको किस तरह से ट्रेड करते हैं। तो देखिए, ये मैं आपको ऑप्स्ट्रा के स्क्रीन पर ले आया हूँ और निफ्टी अभी ट्रेड कर रहा है सेवनटीन एट थर्टी थ्री पे, मतलब सेवनटीन एट हंड्रेड है, ये एट the money का लेवल है। तो यहाँ पे हम एक बुल कॉल लैडर को ट्रेड करेंगे। बुल कॉल लैडर है, इसमें हम कुछ मॉडिफिकेशन ऐड करते हैं bull call spread में। तो bull call spread को तो आप जानते ही हो, तो यहाँ पे मैं आपको एक bull call ladder spread को ट्रेड करके दिखाता हूँ। तो मैं ऑप्शन चेन को ओपन कर लेता हूँ और देखिए मार्केट ट्रेड कर रहा है सेवनटीन एट फिफ्टी के आसपास। तो मैं क्या करूंगा, मैं सेवनटीन एट हंड्रेड का एक कॉल ऑप्शन बाई कर लूंगा जिसका प्रीमियम है टू नाइंटी सेवन रुपीज। तो टू नाइंटी सेवन रुपीज मैंने मार्केट को पे कर दिए और सेवनटीन एट हंड्रेड का एक कॉल ऑप्शन मैंने बाई कर लिया। अब bull call spread में क्या होता है, हम इन the money का एक कॉल ऑप्शन बाई करते हैं और आउट the money का एक कॉल ऑप्शन सेल करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सेवनटीन एट हंड्रेड का एक कॉल ऑप्शन तो बाई कर लिया है जिसके लिए टू नाइंटी सेवन रुपीज मैंने मार्केट को पे कर दिए हैं। अब मैं क्या करूंगा, मैं आउट the money में जाऊंगा और मान लीजिए two hundred point out the money आके और एटीन थाउजेंड का एक कॉल ऑप्शन मैं सेल कर देता हूं जिसका प्रीमियम है वन नाइंटी सिक्स रुपीज। तो इसका एक लोट मैं सेल कर देता हूं। तो ये हो गया एक bull call spread. मैंने क्या किया है, सेवनटीन एट हंड्रेड का कॉल ऑप्शन बाई किया है और एटीन थाउजेंड का एक कॉल ऑप्शन सेल किया है। तो यहाँ पे देखिए, ये कॉल ऑप्शन सेल करने का मेरा लॉजिक क्या है उसको आप समझने की कोशिश कीजिए। सेवनटीन एट हंड्रेड को बाई करने के लिए जो मैंने टू नाइंटी सेवन रुपीज दिए हैं, इस कॉस्ट को कम करने के लिए और मैंने एक आउट the money का कॉल ऑप्शन सेल किया है। bull call spread है, ये हम इसीलिए ट्रेड करते हैं ताकि जो ऑप्शन हमने बाई किया है उसकी कॉस्ट को कम किया जा सके। यहाँ पे जो ऑप्शन हमने बाई किया था इसके लिए टू नाइंटी सेवन रुपीज मैंने मार्केट को दिए थे। तो ये एटीन थाउजेंड का कॉल ऑप्शन सेल करके और जो टू नाइंटी सेवन रुपीज मैंने मार्केट को पे किए थे उसमें से वन नाइंटी सिक्स रुपीज मैंने मार्केट से वापस ले लिए हैं। तो इस कॉस्ट को मैंने वन नाइंटी सिक्स रुपीज से कम कर दिया है। अब मेरा मार्केट को नेट डेबिट कितना है, अब मैंने मार्केट को नेट हंड्रेड एंड वन rupees दिए हैं, क्योंकि टू नाइंटी सेवन रुपीज जो दिए थे उसमें से वन नाइंटी सिक्स रुपीज मैंने मार्केट से वापस ले लिए हैं इस कॉल ऑप्शन को सेल करके। तो अब मेरा नेट डेबिट है वो हंड्रेड एंड वन रुपीज का है, हंड्रेड एंड वन रुपीज है, ये मेरा मैक्सिमम लॉस है। तो ये तो हो गया एक bull call spread. इसका मैं आपको पे ऑफ चार्ट दिखाता हूं। ये bull call spread का पे ऑफ चार्ट है। अब अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मुझे प्रॉफिट होगा, नीचे जाता है तो मुझे लॉस होगा। और मेरा मैक्सिमम लॉस कितना है, जो नेट डेबिट मैंने पे किया है हंड्रेड एंड वन रुपीज का, वही मेरा मैक्सिमम लॉस है फाइव थाउजेंड रुपीज का। और अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट है वो भी फाइव थाउजेंड रुपीज का है। तो ये पे ऑफ चार्ट बनता है एक bull call spread का। तो यहाँ पे अब मैं क्या करूंगा, जो हंड्रेड एंड वन रुपीज मैंने मार्केट को पे किए हैं, टू नाइंटी सेवन मैंने पे किए थे, हंड्रेड एंड नाइंटी सिक्स मैंने मार्केट से वापस ले लिए हैं। तो हंड्रेड एंड वन जो मैंने मार्केट को नेट डेबिट पे किया है ये भी मुझे मार्केट से वापस लेना है। तो ये आप कैसे करोगे वो मैं आपको दिखाता हूं। तो देखिए एटीन थाउजेंड का जो कॉल ऑप्शन मैंने सेल किया था इससे मैं ऊपर चलता हूं फर्दर आउट the money में और हंड्रेड एंड वन रुपीज मुझे मार्केट से रिसीव करने हैं। तो मैं क्या करूंगा, एटीन टू हंड्रेड का कॉल ऑप्शन जो ट्रेड हो रहा है हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीज पे, इसका एक लोट मैं सेल कर दूंगा।
तो अब आप देखिए मैंने क्या किया है, सेवनटीन एट हंड्रेड का कॉल ऑप्शन बाई किया था, उसके अगेंस्ट मैंने एटीन थाउजेंड का कॉल ऑप्शन सेल किया और ये मैंने सेल करके और जो मेरी कॉस्ट थी सेवनटीन एट हंड्रेड के कॉल ऑप्शन की उसको मैंने कम कर दिया वन नाइंटी सिक्स रुपीज से। लेकिन अभी भी मेरा नेट डेबिट था वो हंड्रेड एंड वन रुपीज का था। तो उस नेट डेबिट को भी खत्म करने के लिए मैंने क्या किया, मैं और आउट the money गया और एटीन टू हंड्रेड का जो कॉल ऑप्शन है जिसका प्रीमियम हंड्रेड एंड फिफ्टीन था उसका भी एक लोट मैंने सेल कर दिया है। तो अब यहाँ पे एक लोट मैंने बाई कर रखा है और उसके अगेंस्ट दो लोट मैंने सेल कर रखे हैं, एटीन थाउजेंड का कॉल ऑप्शन और एटीन टू हंड्रेड का कॉल ऑप्शन। और अब आप देखिए ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। तो ये जो सेटअप अब बना है इसको बोलते हैं बुल कॉल लैडर। इसको बुल कॉल लैडर क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये बुल कॉल था और उसके अगेंस्ट मैंने एक ऑप्शन और सेल कर दिया है। तो ये बुल कॉल लैडर का पे ऑफ चार्ट बनता है। अब अगर मार्केट नीचे जाता है तो मुझे किसी तरह का कोई लॉस नहीं होगा। जो मेरा bull call spread था उसमें अगर मार्केट नीचे जाता तो मुझे फाइव थाउजेंड रुपीज का लॉस होता, लेकिन अब अगर मार्केट नीचे जाता है तो मुझे किसी तरह का कोई लॉस नहीं होगा। यहाँ पे मुझे हर जगह प्रॉफिट ही होगा और मेरा प्रॉफिट कितना है सेवन हंड्रेड रुपीज का। और अगर मार्केट मेरी प्रॉफिटेबल रेंज में आता है तो मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट है वो ten thousand seven hundred rupees का है। देखिए bull call spread में आपका मैक्सिमम प्रॉफिट कितना था, फाइव थाउजेंड रुपीज का। आपका मैक्सिमम लॉस था वो भी फाइव थाउजेंड रुपीज का था, आपका मैक्सिमम प्रॉफिट था वो भी फाइव थाउजेंड रुपीज का था। लेकिन अब आप देखिए नीचे की तरफ जो आपको पांच हजार रुपए का लॉस हो रहा था वो भी हट गया है और ऊपर की तरफ आपका जो मैक्सिमम प्रॉफिट है वो भी ऑलमोस्ट डबल हो चुका है। तो ये है एक बुल कॉल लैडर। लेकिन अब आप देखिए इसमें ड्रॉबैक क्या है कि अगर मार्केट यूनिडायरेक्शनली ऊपर जाता है तो मुझे अनलिमिटेड लॉस हो सकता है एक पॉइंट के बाद। तो मैं आपको ब्रेक इवन दिखाता हूं। जो ब्रेक इवन है ऊपर की तरफ वो है एटीन फोर हंड्रेड। अगर मार्केट एटीन फोर हंड्रेड के बियॉन्ड ऊपर जाता है तो मुझे अनलिमिटेड लॉस होगा। लेकिन आप एक चीज देखिए, मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है सेवनटीन एट हंड्रेड पे, तो आपका ब्रेक इवन मार्केट से सिक्स हंड्रेड पॉइंट दूर है और अगर मार्केट यहाँ पे पहुंचता भी है तो आप यहाँ पे एडजस्टमेंट भी कर सकते हो। तो ये है एक बुल कॉल लैडर। लेकिन आप इस सेटअप को ध्यान से देखिए, मैं हमेशा बोलता हूं कि कोई भी स्ट्रेटजी होती है उसको आप ब्रेक डाउन करके देखिए, उसके कंपोनेंट देखिए कि वो बनी कैसे है। यहाँ पे अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो it is nothing but a bull call spread plus a short call. Seventeen eight hundred का कॉल ऑप्शन और एटीन थाउजेंड का कॉल ऑप्शन है, ये कॉम्बिनेशन है, ये bull call spread है और ये एक शॉर्ट कॉल है। तो इसको जब हमने कंबाइन कर दिया तो ये बनता है एक लैडर। और इसका दूसरा कॉम्बिनेशन अगर आप देखोगे तो ये एक मॉडिफाइड रेशियो स्प्रेड भी है। रेशियो स्प्रेड में हम क्या करते हैं, एक कॉल ऑप्शन को हमने बाई कर लिया, उसके अगेंस्ट मल्टीपल ऑप्शन हम सेल करते हैं। तो सेवनटीन एट हंड्रेड का कॉल ऑप्शन सेल करके और अगर मैंने एटीन थाउजेंड के कॉल ऑप्शन के दो लोट सेल कर दिए होते तो ये एक रेशियो स्प्रेड बन जाता। तो अभी भी ये एक रेशियो स्प्रेड ही है क्योंकि सेवनटीन एट हंड्रेड का जो कॉल ऑप्शन है उसके अगेंस्ट मैंने दो ऑप्शन सेल कर रखे हैं, लेकिन इनका स्ट्राइक प्राइस है वो डिफरेंट है, तो इसलिए ये है एक मॉडिफाइड रेशियो स्प्रेड। तो इस स्ट्रेटजी को अगर आप ब्रेक डाउन करके देखते हो तो एक मॉडिफाइड रेशियो स्प्रेड भी है और ये कॉम्बिनेशन भी है bull call spread और शॉर्ट कॉल का। और यहाँ पे आपको क्या एज मिलता है, एक नॉर्मल bull call spread से किस तरह से बेटर है। अगर मार्केट नीचे जाता है तो bull call spread में आपको फाइव थाउजेंड रुपीज का लॉस होता, यहाँ पे किसी तरह का कोई लॉस नहीं है, यहाँ पे आपको सेवन हंड्रेड रुपीज का प्रॉफिट ही है। और अगर मार्केट ऊपर जाता है तो bull call spread में आपको फाइव थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट होता, यहाँ पे आपका प्रॉफिट है वो ten thousand seven hundred rupees है और आपका ब्रेक इवन है वो मार्केट से एक सेफ डिस्टेंस पे है। मार्केट ट्रेड कर रहा है सेवनटीन एट हंड्रेड पे और आपका ब्रेक इवन है वो एटीन फोर हंड्रेड पे है। तो मार्केट से एक सेफ डिस्टेंस पे आपका ब्रेक इवन है और अगर मार्केट यहाँ पे पहुंच भी जाता है तो आप एडजस्टमेंट करके इसको और ऊपर की तरफ शिफ्ट कर सकते हो। लेकिन एक bull call spread को अगर आप एक बुल कॉल लैडर में कन्वर्ट करते हो तो आपकी मार्जिन रिक्वायरमेंट है वो ऊपर जाएगी। मैं आपको दिखाता हूं, यहाँ आपकी मार्जिन रिक्वायरमेंट है वो almost ninety four thousand rupees है। तो एक bull call spread को अगर आप ट्रेड करते हो तो आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज के आसपास का मार्जिन लगेगा। लेकिन अगर आप एक एक्स्ट्रा कॉल को शॉर्ट करते हो तो फिर आपकी मार्जिन रिक्वायरमेंट है ये ऊपर जाती है। अब आपको ऑलमोस्ट नाइन्टी थाउजेंड रुपीज का मार्जिन चाहिए, लेकिन इसको आप कम कर सकते हो वीकली ऑप्शंस को यूज करके और आप अपनी मार्जिन रिक्वायरमेंट को कम कर सकते हो। तो ये होता है एक बुल कॉल लैडर और इसमें हमारी प्रॉफिटेबिलिटी है वो एक bull call spread से बेटर हो जाती है। अगर मार्केट नीचे जाता है तो हमें किसी तरह का कोई लॉस नहीं होता और अगर मार्केट ऊपर जाता है तो हमें यहाँ पे प्रॉफिट bull call spread से ऑलमोस्ट डबल होता है। लेकिन अगर मार्केट यूनिडायरेक्शनली ऊपर जाता है वहां पे हमें अनलिमिटेड लॉस हो सकता है, तो वहां पे आपको विजिलेंट रहना है। अगर मार्केट आपके ब्रेक इवन को टच करता है तो वहां पे आपको एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। तो चलिए अब इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। लेकिन वीडियो को खत्म करने से पहले मैं आपको बता दूं, जो चैनल के मेंबर्स हैं, जो सुपर स्मार्ट सेलर सेगमेंट में चैनल के मेंबर्स हैं, उनके साथ मैं कल एक लाइव सेशन कंडक्ट करूंगा। तो कल इवनिंग में ये सेशन मैं कंडक्ट करूंगा। इसका टॉपिक क्या होगा और इसकी टाइमिंग क्या होगी ये मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, तो अपने टाइम को अकॉर्डिंगली आप मैनेज करके रखिए। तो चलिए अब इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.